नमस्कार और welcome to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ आज के समय इंडिया में हमारा कंप्लीट फोकस है कि हमारे olympics में कितने मेडल आ पाएंगे। अभी भी आप अगर देखो तो एज ऑफ थर्ड अगस्त 2021 हम लोग दो मेडल पे यहाँ पे अटके हैं। हालांकि तीसरा मेडल कंफर्म है, तीन मेडल तो हमारे यहाँ पर आ ही जाएंगे। हॉकी से भी उम्मीद है कि eventually men's hockey bronze medal तो यहाँ पर लेके आ जाएगी, विमेंस हॉकी हो सकता है कि गोल्ड या सिल्वर भी लेके आ जाए। मगर पूरी दुनिया यहाँ पर फोकस कर रही है china पर। china ने यहाँ पर एक एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस दिखाई है। china के ऑलरेडी 32 गोल्ड मेडल हो चुके हैं, यहाँ पर टोटल मेडल है 69 और यूएसए और जापान से भी ये काफ़ी ज़रा आगे हैं in terms of gold medal. Now एक देश जब इतना अच्छा परफॉर्म करेगा तो ऑब्वियस सी बात है डिस्कस यही किया जाएगा कि इनके एथलीट्स इतना अच्छा परफॉर्म कैसे कर रहे हैं, ये कौन सी टेक्निक यूज़ करते हैं, china का यहाँ पर सीक्रेट क्या है to win so many medals. तो उसमें से एक बात यहाँ पर सामने आई है कि जो इनके स्विमर्स हैं उनको china ने ट्रेन किया है यूजिंग मिसाइल टेक्नोलॉजी। नाउ ये एक आरोप नहीं है, ये आप कह सकते हैं एक बहुत ही इनोवेटिव सोच है जिसको लेकर दुनिया में काफ़ी हद तक china की प्रशंसा भी हो रही है कि इन्होंने मिसाइल टेक्नोलॉजी में जो विंड टनल होती है, लो स्पीड विंड टनल, उसका इस्तेमाल किया अपने एथलीट्स को ट्रेन करने के लिए और इनका पोस्चर और फॉर्म ज़्यादा इंप्रूव करने के लिए। यहाँ पे आप देखोगे इस पे आर्टिकल है, China's Olympic performance was powered by aerospace and missile technology. ये एक और आर्टिकल है, China used ballistic missile technology to train its athletes. और china की जो ये यूनिक टेक्निक है इसमें सबसे ज़्यादा फायदा हुआ है china के स्विमर्स को। मैं आपको ये बता दूं कि अभी तक एज ऑफ now China के स्विमर्स ने जीते हैं टोटल छः मेडल, इनमें से तीन तो हैं गोल्ड, दो सिल्वर और एक ब्रॉन्ज। और इनकी जो मेन स्विमर है यहाँ पर जैंग यूफी, इन्होंने तो अकेले ही दो गोल्ड मेडल जीत लिए। इनको इंटरनेशनली कहा जा रहा है बटरफ्लाई क्वीन, क्योंकि इस इवेंट में इन्होंने जीते हैं यहाँ पर गोल्ड मेडल। और china ने पर्टिकुलरली आप अगर देखो तो टोक्यो olympics में फोकस किया है एक्वाटिक्स में। मैंने आपको एक पुरानी वीडियो में भी बताया था कि ओवरऑल olympics में अगर गोल्ड मेडल जीतते हैं तो सबसे ज्यादा अच्छे चांस हैं एक्वाटिक्स में, स्विमिंग में। टोटल 49 मेडल जीतने की यहाँ पे पॉसिबिलिटी होती है, सबसे ज्यादा मेडल आपको मिलेंगे इन स्विमिंग। और हिस्टोरिकली आप अगर देखो तो स्विमिंग में डोमिनेंस रही है यूरोपियंस की, अमेरिकन्स की और कुछ हद तक मैं कहूंगा साउथ अमेरिकन्स की। अब ये जो डोमिनेंस है ये china तोड़ रहा है टेक्नोलॉजी के जरिए। और ऐसा नहीं है कि china ये सब अचानक से कर रहा है, इन्होंने एक्चुअली दो हज़ार बारह तेरह के आसपास अनाउंस किया था एम सी एफ सिस्टम को। एम सी एफ क्या है? ये है मिलिट्री सिविल फ्यूजन सिस्टम। इसके अंडर china ने ये कहा कि जो टेक्निक, जो टेक्नोलॉजी हम यूज़ करते हैं फॉर मिलिट्री पर्पस, उसको हम धीरे धीरे सिविलियन पर्पस में भी यूज़ करेंगे। ना ये अपने आप में कोई निराली बात नहीं है। आप जो जीपीएस यूज़ करते हो आज के समय फ़ोन में, जिसके ज़रिए आप जोमेटो स्विगी से खाना मंगाते होगे या फिर बाहर निकलते हो तो नेविगेट करते होगे कि कहाँ पे जाना है आपको, वहाँ पे आप मोस्टली यूज़ करते हो जीपीएस। और जीपीएस किस कंट्री का है? बेसिकली यूएसए का है।
इनिशियली जीपीएस बनाया गया था फॉर यूएस मिलिट्री, बाद में सिविलियन यूज़ के लिए इसको अप्लाई किया गया। तो दुनिया में बहुत सी टेक्नोलॉजीज हैं, एक्चुअली बनी पहले मिलिट्री के लिए थी, बाद में उसको यूज़ किया गया फॉर सिविलियन पर्पसेस। मगर china चाहता है कि इसको ये और ज़्यादा बड़े स्केल पर करे और ज़्यादा क्विकली करे। जो भी आज के समय china की मिलिट्री फैसिलिटीज़ हैं, इनको कैसे ये लोग यूज़ कर सकते हैं अपने एथलीट्स को ट्रेन करने के लिए, इस पर इन्होंने अलग से स्टडी करी और इन्होंने यहाँ पर यह पाया कि जो मिसाइल्स के लिए विंड टनल होती है, अगर उसकी स्पीड काफ़ी हद तक कम करके ह्यूमन टॉलरेंस लेवल तक ले आए और वहाँ पर अपने एथलीट्स को प्लेस करें, तो उससे एक्चुअली ये लोग समझ सकते हैं कि जब इनके स्विमर्स तैरते हैं तो ड्रैग कहाँ पे आता है। समझाता हूँ आपको। ये यहाँ पे आप देख रहे होगे, ये है एक लो स्पीड विंड टनल। जो विंड टनल का सिस्टम है ये डीआरडीओ के पास भी है, दुनिया की वेरियस मिसाइल डेवलपिंग एजेंसीज के पास है, और इसका यूज़ प्राइमरली होता है एक मिसाइल के स्ट्रक्चर को समझने के लिए। यहाँ पे क्या करते हैं कि काफ़ी बार एक मिसाइल को प्लेस कर देंगे और बहुत तेज़ हवा यहाँ पे सामने से गुजरेगी, और फिर इमेजिन किया जाता है कि जब ये मिसाइल लॉन्च हो रहा होगा, जब ये आसमान में होगा, जब ये बिल्कुल हवा को चीर के आगे जा रहा होगा, तब उस वक्त क्या इस मिसाइल का डिज़ाइन ऐसा है कि बहुत ही आराम से आगे बढ़ पाए, या फिर विंड से इसको काफ़ी रेजिस्टेंस फेस करनी पड़ेगी, काफ़ी ड्रैग यहाँ पे आएगा। तो उन्होंने यहाँ पर यह सोचा कि क्यों ना जो यहाँ पर विंड आ रही है इसको थोड़ा सा हम कम कर दे, ह्यूमन टॉलरेंस लेवल तक ले आएँ, और उसके बाद अपने स्विमर्स को यहाँ पर रख देंगे, और फिर जो इनका पॉस्चर है, जिस तरीके से ये स्विम करते हैं, उसको हम स्टडी करेंगे और इनको बताएंगे कि आपको अपनी मूवमेंट में क्या बदलाव करने हैं जिससे आपका ड्रैग कम हो, पानी से आपको कम रेजिस्टेंस मिले और आप ज़रा तेज़ स्विम कर पाओ। ये एक मैं कहूँगा बहुत ही यूनिक तरीका था इस टेक्नोलॉजी को यूज़ करने का, और इसको लेकर ग्लोबल टाइम्स ने एक पूरा आर्टिकल भी पब्लिश किया है। यहाँ पे आप देख पाओगे कटआउट है ग्लोबल टाइम्स के आर्टिकल का, China's aerospace technology help train Chinese Olympic medalists. और ये तो हम बात कर रहे हैं स्विमर्स की, इन्होंने इस तरीके से जो इनकी रोइंग टीम है उसको भी ट्रेन किया था। ये मैं आपको दिखाता हूँ। सो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे ये इनकी रोइंग टीम है। नाउ देखो, ये जो विंड टनल है इसमें फ़ायदा ये होता है कि प्रॉपर सेंसर्स, प्रॉपर कैमरास, ये सब यहाँ पे ऑलरेडी अवेलेबल हैं, तो बहुत ही ईजिली जो इनकी मूवमेंट है साइंटिस्ट कर सकते हैं इसको मॉनिटर, और उसके हिसाब से एथलीट्स को बता सकते हैं कि आपको हमारे हिसाब से क्या चेंजेस करने चाहिए अपने टेक्निक में। यहाँ पे आप देख पाओगे इस तरीके से बहुत से एथलीट्स ने ट्रेन किया है china में, और ऐसा नहीं है कि बस यही इन्होंने यूज़ कर करके सारे मेडल जीत लिए, ये बस इसका एक पार्ट है। ओवरऑल china ने वेरियस तरीके से मिलिट्री टेक्नोलॉजी को काफ़ी बार यूज़ किया है in training their Olympic medalist. और इस सब के अलावा देखो फाइनली यहाँ पर एक और एस्पेक्ट आता है, पैसा। Raw money is always useful. अब देखो आज के समय 2021 में जो हम परफॉर्मेंस देख रहे हैं, इसके जो बीज है ये बोए गए थे 2017-18 के आसपास। एक्चुअली वैसे आप अगर मैक्रो लेवल से देखोगे, बहुत ही दूर से आप अगर देखो, तो कई लोग ये भी कहते हैं कि देखिए हमारे यहाँ तो sports का कल्चर ही नहीं है। हमारे यहाँ प्राइवेट स्कूल्स में भी जो एक पीरियड होता है, हफ्ते में भी एक दो बार पीरियड होता रहा स्कूल में sports का, वहाँ पर भी हमको सबको याद है कि या तो इंग्लिश की क्लास होती थी या मैथ्स की क्लास होती थी। sports को इतनी प्रायोरिटी हम कभी देते ही नहीं थे। और 2018 में उस वक्त के हमारे जो sports मिनिस्टर हैं उन्होंने पार्लियामेंट में खड़े होकर यह बताया था कि गवर्नमेंट स्पेंड्स ओनली थ्री पैसा per person a day on sports. ये बहुत ज़्यादा कम है compare to the rest of the world. इन्होंने बताया था कि 2017-18 में डिपार्टमेंट ऑफ sports की टोटल यहाँ पे एक्सपेंडिचर थी 1300 करोड़ के आसपास, 1390 करोड़ के आसपास। इसको आप अगर पॉपुलेशन से अगर डिवाइड कर दो तो पर डे जो हमारा एक्सपेंडिचर है ये अराउंड तीन पैसे के आसपास है, जबकि वेरियस कंट्रीज में आप अगर देखोगे तो एक्सपेंडिचर आपको मिलेगा आठ रुपये, नौ रुपये या इवन बारह रुपये, china में छः रुपये के आसपास है। तो china का जो एक्सपेंडिचर है every day on every person in their country ये बहुत ज़्यादा है, 200 गुना ज़्यादा है कंपेयर टू इंडियंस। और कई रिपोर्ट्स ये भी कहती है कि इस बार के olympics के लिए china ने बिलियंस ऑफ डॉलर्स का यहाँ पे बनाया था बजट। आप अगर सोच कर देखिए एक बिलियन से ऊपर का भी आपका अगर बजट हो तो आप यहाँ पर खर्च रहे हो सेवन थाउजेंड करोड़ रुपीस से भी ऊपर का अमाउंट, और यहाँ पे हम एक बिलियन की नहीं बिलियंस की बात कर रहे हैं। तो मोस्ट प्रॉब्ली china ने यहाँ पर बारह से लेकर पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए खर्चे हैं अपने sports बजट में। इसको आप अगर कंपेयर करोगे भारत से तो जो हमारा रिसेंट एनुअल बजट है वहाँ पे जो स्पेंडिंग है ऑन sports ये बढ़ के हो चुकी है अब 2826 करोड़ रुपीस। हालांकि मैं बोलूँगा कड़वी लगेगी ये बात सुनने में, जो हमारा इस वक्त बढ़ बढ़ के बजट हो गया है sports में उसके हिसाब से भी हमारे मेडल्स अभी आए नहीं हैं, मगर हो सकता है कि इसमें टाइम लगेगा। अभी हमारे बहुत सारे जो इनिशिएटिव्स हैं, खेलो इंडिया प्रोग्राम है, उसके अलावा जो हमने एक और स्कीम शुरू करी थी recently, target Olympic podium scheme, जिसके अंडर हमने स्पेसिफिक जो मेडल विनिंग sports हैं उनको फंड किया है। इनके एक्चुअल रिजल्ट देखने में आपको 10 से लेकर हो सकता है कि 15 साल अभी लगेंगे, मगर कहीं ना कहीं हमको सोचना होगा कि क्या हम यहाँ पर स्पेंड भी प्रॉपरली कर रहे हैं ऑन sports और नॉट। फॉर एग्जाम्पल जो टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम है ये काफ़ी अच्छी स्कीम है अपने आप में, इसको हमने 2016 के रियो olympics में भी यूज़ किया था। मगर प्रॉब्लम देखो यहाँ पर ये हो गई कि इस स्कीम के अंडर 50% जो एलोकेशन है पैसे की ये चली गई सिर्फ एक स्पोर्ट में, वो था शूटिंग। शूटिंग में आपको पता होगा कि काफ़ी इन्वेस्टमेंट जाती है, आपको गन्स चाहिए, एमुनेशन चाहिए, शूटिंग रेंज चाहिए, आपको सेफ्टी इक्विपमेंट चाहिए, तो उसमें काफ़ी पैसा लगता है। तो इंडिया ने शूटिंग में काफ़ी इन्वेस्टमेंट करी, मगर शूटिंग से गोल्ड कितने आए, सिल्वर कितने आए, ब्रॉन्ज कितने आए, एब्सोल्युटली जीरो। ये थी एक बहुत ही बड़ी डिसअपॉइंटमेंट। और सेम सीन हमको यहाँ पे इस बार भी दिख रहा है, शूटिंग से कोई मेडल अभी तक आया नहीं है, लगता भी नहीं है कि आने वाला है। तो आई थिंक अब टाइम आ चुका है कि थोड़ा सा हम डाइवर्सिफाई करें अपनी सोच को। मैं हमेशा कहूँगा एक्वाटिक्स इज द की। जब तक हमारे देश में हम लोग स्विमर्स तैयार नहीं करेंगे तब तक मेडल टैली में आपको भारत ज़्यादा ऊंची रैंक पे नहीं दिखेगा। एथलेटिक्स और एक्वाटिक्स पे हमको फोकस करना चाहिए।
जो टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम है इसका बजट बड़ा करो, it should be in billions. हालांकि बोलने में आसान लगता है, जो लोग देश का बजट बनाते हैं वो लोग अगर मेरी बात सुनेंगे तो शायद मुझे कोसेंगे कि कहाँ से इतना पैसा लाए, कैसे एलोकेट करें। इट्स डिफिकल्ट क्योंकि हमारे देश में हमको और जगह भी पैसे लगाने होते हैं, मगर परफॉर्मेंस अगर हमको निकालनी है तो eventually we will have to invest more in sports, और उन sports पे फोकस करना होगा हमको जहाँ पर हिस्टोरिकली इंडिया ने या तो मेडल जीते नहीं हैं या तो हमारे कोई एथलीट्स वहाँ पे निकले नहीं हैं। खैर एनीवे फाइनली मैं आपको यही बता दूं कि वेरियस एग्जाम्स की आप तैयारी कर सकते हैं ऑन Unacademy डॉट कॉम। सिंपली जाओ Unacademy डॉट कॉम पे या फिर Unacademy की ऐप पर, चूज़ करो यहाँ पे exam of your choice. For example अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं let's say for I I T J E, बहुत से स्टूडेंट्स हैं बाय द वे आज के समय जो आई आई टी एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं by using the code PD10, तो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है आई आई टी पर गेट सब्सक्रिप्शन, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। दोनों कोर्सेज में पूरा सिलेबस कवर होगा। आइकॉनिक कोर्स स्पेशल इसलिए है क्योंकि यहाँ पे आपको मिलता है एक पर्सनल कोच जो इंश्योर करेगा कि आप प्रॉपरली ये पूरा कोर्स फॉलो करें। तो 12 मंथ, 18 मंथ, 24 मंथ का जो कोर्स है ये आप परचेज कर सकते हैं, मगर जो प्राइस यहाँ पर लिखा है never ever pay that price. Use the promo code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.